संपूर्ण खरगोन जीले में गरीब कल्यान रोजगर अभियान के तहद जहां जीले में 180 सोचालेयों का निर्माण किया गया इसके अंतरगर टांडा बरूर में भी दो सोचालेयों का निर्माण किया गया इसके तहद आज जीला पंचाय सीईयो गोरो वेनल, एडिशनल सीईयो पूरूशोत्तम पाटिदार और जनपत पंचाय सीईयो राजिंद्र सर्मा द्वारा सोचालेयों का अवलोकन किया गया साथ ही ग्राम के करीब स्वीपर दिलावर खान द्वारा सोचाले का उधगाटन करवा कर सीईयो सहब ने अपनी उधारता वो मानोता का परिचे दिया महज 33 लाख रुपे में बनने वाले इन सोचालेयों का निर्माण प्रसंस नहीं है ग्यात रहे गंदे ग्राम के नाम से प्रशिद्ध ये टांडा बरूट शेत्र का मुख्य मार्ग जहां अत्यदी गंदेगी होने से बाहरी वैक्ति को दुरगंध बदभूव कीचर से आने जाने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता था ऐसी परिस्तितियों में मार्ग का दुरुस्ती करण और सोचाले के निर्मान से गाउं की दशा और दिशा ही बदल कर रख दी और इस गंदे ग्राम से भी मुक्ति मिल गई CEO द्वरा सरपंच जे गीना अच्छाले एवं सचीव राजुखान की तारिफ करते हुए और भी जो अधूरे विकास कारे पड़े हुए हैं उनको भी जल्द पूर्ण करवाने का आश्वासन दिया टांडा बरूर से रामेशर कुम्रावत की रिपोर्ट बरूर जो कि गंदे गाम के राम से प्रसिद्ध था और आज यहां पर स्वच्चता से साफ सपाई और सोचलाय बनकर इस गंदगी से मुक्ति मिली है तो इस संबंद में क्या कहेंगे यह गरीब कल्यान रोजगार अभियान के दहट पूरे जिले में 180 दोसों यह समुदाइक शोचलाय बनाए जारे हैं उसमें से एक बरूर में ही बनाए गया है तो इसमें बरूर में बहुत अच्छा काम हुआ है पूरी टीम ने एस बीम की टीम ने बहुत अच्छा काम किया है यहां कि लोकल की टीम ने बहुत अच्छा काम किया और यहां जजाब देख सकते हैं कि बहुत अच्छा एक समुदाइक शोचलाय बनके तयार हुआ है तो आगे कोशिच यही रहीगी कि बहुत अच्छे से उपयोग हो और मेंटेंड चूंकि बरूर में अभी भी बहुत सारी समस्यां इस संबंद में आगे क्या कार्य हो सकते हैं जैसे समस्यां सामने आ रही है वैसे वैसे उनका निराट्वन किया रहे हैं यह ठांड़ा बरूर गंदे गाम के नाम से फ्रेमस है और यहां पर बहुत गंदगी थी आप स्वच्छता दिखाई दे रही है इस संब सब्सक्राइब करें और यह काम किया है इसके लिए मैं अपने उन्हों से भी आभारी उनका और हम ऐसा यह है कि बरूर ग्राम में इतनी भी गंदगी है और वह मिड़ती जाए और सोच्छा अभिहान के और अपने गाहों मेरा चलता जाए क्या नाम है आपका दिलावर खान सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूलें